आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि देश की राजनीति में अगर आप लोगों की दिलचस्पी है तो आप लोग जरूर इन्हें जानते होंगे। इनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान और आज हम लोग धर्मेंद्र प्रधान के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और इनके बारे में जानेंगे कि इनकी किस तरह से राजनीतिक यात्रा शुरू हुई और किस तरह से राजनीति में काफ़ी सफल भी माने जाते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन के सामने इनकी फोटो भी देख रहे हैं। किनकी? धर्मेंद्र प्रधान की। किनकी? धर्मेंद्र प्रधान की। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो धर्मेंद्र प्रधान इनका नाम है। इनका जन्म 26 जून उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तालचर अंगुल उड़ीसा में, यानी कि उड़ीसा राज्य से इनका संबंध है। और आप लोग भारत का map अगर आप लोग देखें तो आपको देखने को मिलेगा उड़ीसा इसकी राजधानी है। और आप सभी जानते हैं कि भुवनेश्वर इसकी क्या है, राजधानी उड़ीसा की। और यहाँ देखेंगे तो विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में 21 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखा करिएगा। कई बार आप देखते हैं कि आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है सीटों के बारे में कि इस राज्य में राज्यसभा की सीटें कितनी हैं, लोकसभा की सीटें कितनी हैं, समझ रहे हैं आप लोग। अगर हम लोग धर्मेंद्र प्रधान के पिता की बात करें तो डॉक्टर देवेंद्र प्रधान इनके पिता का नाम, और माता की बात करें तो श्रीमती वसंत मंजरी प्रधान इनकी माता का नाम। जीवन साथी यानी कि पत्नी की बात करें तो श्रीमती मृदुला प्रधान इनकी पत्नी का नाम, और इनके बच्चों की बात करें तो एक बेटा है और एक बेटी है। धर्मेंद्र प्रधान की दो बच्चे हैं। अगर हम लोग धर्मेंद्र प्रधान की शिक्षा की बात करें तो एमए नृविज्ञान तालचर कॉलेज उड़ीसा और उत्कल विश्वविद्यालय भुवनेश्वर उड़ीसा में इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की हुई है। और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राजनीति से जुड़े हुए हैं, राजनेता हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं और भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। इनका राजनीतिक दल कौन सा है? बीजेपी है। अगर हम लोग धर्मेंद्र प्रधान की राजनीतिक कैरियर की बात करें, राजनीतिक सफर की बात करें तो धर्मेंद्र प्रधान ने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीपी के सदस्य के रूप में राजनीति के क्षेत्र में प्रवेश किया। और मुझे लगता है कि आप लोगों ने कॉलेज में देखा होगा, एबीपी आप लोगों ने जरूर सुना होगा, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद। और जिसे राजनीति में जाना होता है वो इस संगठन से जुड़ जाता है और बीजेपी का एक तरह से अभिन्न अंग माना जाता है इसे। उन्नीस सौ पचासी में उन्हें तालचर कॉलेज छात्र संघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। उन्होंने उड़ीसा राज्य में छात्र आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया और जल्द ही उन्हें 2014 से 2006 तक एबीपी और बाद में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के राष्ट्रीय सचिव के रूप में चुना जाता है।
और युवा मोर्चा के युवा मोर्चा के अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने धर्म के आधार पर आरक्षण से संबंधित अभियानों में भाग भी लिया और प्रधान ने 2004 में राष्ट्रीय राजनीति में प्रवेश किया। उनके पिता जो वाजपेयी सरकार में मंत्री थे, देवघर निर्वाचन क्षेत्र से सांसद थे। उन्होंने 2004 में अपनी सीट छोड़ दी और उनके बेटे के लिए मार्ग प्रशस्त हुआ। धर्मेंद्र प्रधान ने 2004 में का लोकसभा चुनाव इस निर्वाचन क्षेत्र से जीता था। और आप सभी जानते हैं कि जो लोकसभा सदस्य का चुनाव होता है ना, ये डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है। अगर आप लोगों को लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो कम से कम आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए। और आपको बता दूं कि इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ पंचानवे में एपीपी के राष्ट्रीय सचिव के रूप में चुने जाते हैं। 2000 सन 2000 से 2004 तक उड़ीसा विधानसभा के सदस्य रहते हैं, एमएलए रहते हैं, विधायक रहते हैं। और विधायक का चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपको विधायक का चुनाव लड़ना है एमएलए का तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। 2004 में जैसा कि आपको बताया कि लोकसभा सदस्य बनते हैं। 2004 के बाद वह त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, उत्तराखंड, झारखंड और उड़ीसा के लिए पार्टी प्रभारी बनते हैं। और 2006 में वे भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष बनते हैं। प्रधान 2012 में राज्यसभा के लिए चुने जाते हैं। और राज्यसभा का चुनाव आप देखते हैं, जो सदस्य का चुनाव होता है ये डायरेक्ट जनता के द्वारा नहीं होता है। जो आपके एमएलए होते हैं ना, विधायक होते हैं ना, वो राज्यसभा सदस्यों का चुनाव करवा करते हैं। और आपको अगर राज्यसभा सदस्य बनना होता है तो आपकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। तब से वह सरकारी आश्वासनों पर समिति, दूरसंचार लाइसेंस और स्पेक्ट्रम के आवंटन और मूल्य निर्धारण से संबंधित मामलों की जांच करने वाली संयुक्त संसदीय समिति, ग्रामीण विकास समिति और कृषि संबंधी समिति जैसी कई समितियों के सदस्य भी थे। मई 2014 में आप सभी जानते हैं कि जब भारतीय जनता पार्टी को भारू भारी बहुमत मिला और प्रधानमंत्री के रूप में मोदी बने तो उन्हें उन्होंने पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस राज्य मंत्री के रूप में शपथ ली। किन्होंने? धर्मेंद्र प्रधान ने। 2018 में फिर से मध्य प्रदेश से राज्यसभा के लिए चुने गए। कहाँ से? एमपी से। अगर आप देखें तो एमपी आपको देखने को मिल जाएगा, मध्य प्रदेश की की राजधानी है। 230 आपको यहाँ विधानसभा सीटें देखने को मिलेंगी, 29 लोकसभा सीटें हैं और आप देखें 11 राज्यसभा सीटें हैं। फिर 2019 में दूसरे कार्यकाल के लिए पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री नियुक्त किए जाते हैं और उन्हें इस्पात मंत्री भी बनाया गया। जुलाई 2021 में धर्मेंद्र प्रधान ने केंद्रीय शिक्षा मंत्री और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के रूप में भी शपथ ली थी। तो ये कहानी है धर्मेंद्र प्रधान साहब की। और फिर से कह रहा हूँ कि आप लोगों को देखिए अभी तक की मैं जानकारी दे सकता हूँ, हर किसी के बारे में बता सकता हूँ। अब आप सोचिए कि उनके भविष्य में क्या होगा, किस तरह से राजनीति करेंगे, कौन-कौन से पद मिलेंगे, इसके बारे में मैं, मैं कोई भविष्य कर बताने वाला तो हो नहीं तो इसके लिए आप एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिए, न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा, टीवी चैनलों से जुड़ा रहा करिएगा, तो उससे आप लोगों को देश दुनिया के बारे में क्या घट रहा है, कहाँ क्या चल रहा है, ये सब मालूम चलता रहता है। तो खैर आप लोगों की भी किसी में दिलचस्पी है किसी के बारे में जानने की, तो उसका नाम बताइएगा, हम लोग उस पर भी बात कर लेंगे, ठीक है।